हेलो एवरीवन, वेलकम तू माई यूट्यूब चैनल ममता मैस टुटोरियल और आज 10th क्लास में special lecture है बटा आज के lecture में हम discuss करेंगे आपका जो pre-board का exam हुआ था उसके section A के solutions को section A मतलब एक एक नंबर वाले जितने भी question थे इस lecture में हम उन सभी questions को discuss करने वाले हैं question number one, find roots of the quadratic equation 6x square minus x minus 2 equal to 0 यह आपको दीगहत समीगरन दे रखा है, इसके हमें मूल निकालने हैं, मूल मतलब हमें x की value निकालनी है 6x square minus में x minus में 2 equal to 0, कैसे निकलेंगे? पहले 6 और minus 2 की गुना करके देखेंगे minus का 12, x का coefficient देखेंगे बटा minus का 1 दो संखेंगे जिनको गुना करें तो यह आए और जोड़े तो यह आए, क्या आएगा? 4 और 3, minus 4 और minus 3, तक इनकी गुना करें तो क्या है? minus 12, और इनको जोड़े तो क्या है? minus का 1 6 x square, minus का 4 और plus का 3, तो minus का 4 x, plus का 3 x पहले 2 में से common लो बटा, क्या आएगा? 2 x, अंदर बचेगा 3 x माइनस में 2 अब इन दोनों में से common लो, कुछ भी common नहीं आ रहा बट एक तो common आ सकता है और एक common आएगा, मतलब एक से भाग देंगे, तो यही term रहेगी अब जो bracket में same same term है, उसे एक बार लिखतो और जो बच गई है term, उन्हें एक bracket में लिखतो equal to 0, दो bracket की गुना 0, या तो हमारी पहले वाली bracket 0 यहां से हम x की वैल्यू निकालने बटा, माइनस का 2 है, उदर जाएगा प्लेस का और x की वैल्यू के आगी 2 बटे 3 ऐसे यहां पे 2x plus 1 equal to 0, 2x की वैल्यू के आएगी माइनस 1 और x की वैल्यू के आएगी, माइनस में 1 by 2 हमें मूल निकालना था, मतलब हमें यह x की वैल्यू ही निकालने थी ठीक है बटा, तो गुननखन करने का तरीका है, हम चोटी क्लासे से भी पढ़ते हैं कि गुननखन किस तरह से करने है, प्लस में 10, d मतलब common difference common difference कितना है, 10 में से 4 के 6 का common difference है 10 अच्छे की उना, 60, 60 और 4, 64 यह हमारा AP का 11 मापद आएगा इस AP का सारव अंतर common difference निकालने की d निकालना है, d निकालने के लिए second term में से first term घटा दो, second term यह है, इसमें से हमने घटाई है first term, minus का 1, minus और minus, plus का 5, 5 में से 1 गया बटा, 4 आएगा question number 4, sides of two similar triangles are in the ratio, 4 ratio 9, areas बताना है areas क्या जाएगा, इनका square बैस side से तो बड़ा ही होगा ना area, और बड़ा आएगा तब आपने यह ध्यान में रखना है इनका square करना है, 4 की 4 से ही गुना करनी है, 9 की 9 से ही गुना करनी है, यह ratio आएगा question number 5 को discuss करते हैं, अब question number 5 देखे बटा, in triangle ABC, अगर AB आपको यह side दे रखिया है, AC आपको यह side दे रखिया है, BC आपको यह side दे रखिया है, दन आपने angle B निकालना है एक बार हम इन सभी भुजाओं का square करते हैं, 6 root 3 का square करेंगे, 6 root 3 की 6 root 3 से गुना, 6.36 और 36 तियां बेटा, 108 next हमारे पास AC, AC का square करते हैं, 12 की 12 से गुना क्या आएगी 144, सेम काम हम 3rd side के साथ करते हैं, 6 का square क्या आएगा 36 अब हम चेक कर रहे हैं कि किनी दो भुजाओं के वर्गों का जोड़, तीसरी भुजा के बराबर आ रहा है, बिलकुल आ रहा है, 138 और 36 को जोड़ेंगे तो 144 आ रहा है, मतलब यहाँ पे Pythagoras theorem लग रही है Pythagoras theorem बिटा हमेशा सम कोंड त्री भुज में लगती है, कर्ण सबसे बड़ी भुजा होती है, सबसे बड़ी भुजा हमारे पास क्या है, A, C है तो इदर वाला कोंड क्या आएगा, B, यह कितने डिगरी का आएगा, 90 डिगरी का आएगा ठीक है बटा, सिधा-सिधा हमने सिर्फ चेक किया है, कि हमारी Pythagoras theorem फोलो हो रही है, या नहीं हो रही है, यहाँ पे हो रही थी, मतलब एंगल कितने डिगरी का मिलेगा, 90 डिगरी का मिलेगा सिक्सम, find the distance between two points, two points की बीच का distance, distance formula लगा दो बटा, फर्स कोडिनेट में से फर्स कोडिनेट घटा के उसका square कर दो, प्लस में, सेकिन कोडिनेट में से सेकिन कोडिनेट घटा के उसका square कर दो, बाके तो simplification है, मैनस P, मैनस P, मैनस में 2P और उसका square करेंगे तो बटा 4P square मैनस में Q, मैनस में Q, मैनस में 2Q और उसका square करेंगे तो बटा 4 Q square 4 को root से बाहर निकालेंगे तो क्या एगा 2 अंदर क्या बचा बटा P square प्लस क्याओ square और यही हमारा required answer है Question No.7 हमें इन दो points का क्या निकालना है मद्य बिंदू, middle point निकालना है बिलकुल अगर हमारे पास एक point है x1, y1 और दूसरा point है हमारे पास x2, y2, तो middle point के coordinate कैसे निकलते हैं first, first coordinate को जोड के उसका half कर देते हैं, second, second coordinate को जोड के उसका half कर देते हैं तो यहाँ पे 5 और 3, 8 का आदा 4, 4 और 2, 6 का आदा 3, यह आएगा बिटा, middle point question number 8 tangent 65 degree, अपोर में code 25 degree का मान अब देखिए 65 और 25 65 और 25 को जोड रहे हैं, तो 90 आता है मतलब हैं दोनों में से 1 को change करेंगे, उपर वाले को change कर देते हैं 65 degree को हम क्या लिख सकते हैं, बटा, 90 degree माइनस में 25 degree, denominator में हम इस पी changes नहीं कर रहे हैं सिरफ हमने numerator में changes किया है अब यहाँ पे हमने formula लगाया है tangent 90 माइनस theta, किसके बराबर होता है बटा, code theta के denominator में हमारे पास same term है cancel out होगे और value के 1 और हमें इस कामान value ही निकालनी थी ठीके बटा, discuss करते हैं अब 9th sum को बटा, LCM निकालना है 12, 15 और 21 का 12, 15 और 21 का 3 से जा रहे है 4, 5, 7 5 और 7 तो जाएंगे नहीं, 2 से कर लेते हैं फिर 2 से 7, 5, 35 35, 32, 70, 72, 140 140, 420 option भी आपका correct option है question number 10 इन में से कौन सी अ परीमे संख्या irrational number है अब देखे बटा, 4 का वर्गमूल 2 ये तो पुरी-पुरी term आगी है 9 का वर्गमूल 3 ये भी पुरी-पुरी term आगी है 4 का वर्गमूल 2 ये भी पुरी-पुरी term आगी है क्या 3 का वर्गमूल निकलता है बिलकुल निकलता जिस भी संख्या का वर्गमूल पूरा पूरा ना निकले वो क्या हो जाता है हमारे पास अपरी में संख्या हो जाती है मतलब ऐसे कौन से पॉइंट जो जहां रखें और वैलो इसकी 0 आ जाए तो simply हम भी फैक्टर बना के भी कर सकते हैं कैसे देखें ज़रा 6 x square minus 7 x minus में 3 6 और minus 3 की गुना minus 18 और ये क्या है बेटा minus का 7 दो नमबर जिनकी गुना करें तो ये आए जोड़े तो ये आए 2 x minus 3 इनमें कुछ भी common नहीं आ रहा 1 तो आई रहा है जो सेम सेम है उसे हम एक ब्रैकेट में रख देते हैं जो बचगी है उसे हम एक ब्रैकेट में रख देते हैं अब इनको रख देते हैं 0 के ब्राबर यहां से हम वाल्यू निकाल लेंगे जब हम इसको 0 के ब्राबर रख के कोडिंग ओप्शन ए बिटा आपका करेक्ट ओप्शन आएगा डिसकस करते हैं अब कोश्चन नमबर 12 को कोश्चन नमबर 12 देखिए अगर टेंजेंट एक की वैल्यू यह है तो कोसे की वैल्यू क्या होगी बिटा टेंजेंट का हमारे पास फॉर्मला पर्पेंडिकुलर पर्पेंडिकुलर कितना है चार बेस आधार कितना है तीन जब हम पायथा कोरे स्चोरम लगाएंगे तो यह क्या हैगा पांच हमें कोश से निकालना है मतलब बेस अपॉन में हाइपोटनियूस बेस कितना है तीन हाइपोटनियूस कितना है पांच तो कोस क्या हैगा तीन बटे पाच। ओ क्या हो का स्केयर, ओ पी का स्केयर, प्लस पी क्या हो के स्केयर के बराबर होगा, क्यों होगा, क्यों होगा, क्योंकि हमें पता है, त्रिज्जा स्पर्ष लेखा पे इस पर्ष बिंदू पे क्या होती है, प्रपंडिकुलर होती है, लंब होती है, तो यह समकून यह तो हमारे पास 25 है, त्रिज्जा तो हमने निकालनी है, यह हमारे पास 24 है, 25 का स्केर क्या आएगा बिटा, 625, 24 का स्केर क्या आएगा बिटा, 576, जब हम घटाएंगे तो क्या आएगा, 49, 49 किसके बराबर आएगा, पी, ओ का स्केर, और जब 49 का स्केर यहां जाके स्केर रूट हो जाएगा, तो आंसर क्या आएगा बिटा, 7 आएगा, यह एक्सेसाइज का ही कुश्चन है बिटा, कुश्चन नमबर 14 देखे बिटा, a circle can have how many parallel tangents, एक वृत की अधिक से अधिक कितनी समांतर स्परश्रेखाई ह हो सकती है, बिटा, समांतर तो दो ही हो सकती है, कैसे, अगर एक circle है, एक स्परश्रेखा होगी, तो इसके parallel बिटा, एक ही हो सकती है, मतलब दो स्परश्रेखाई होंगी, और अगर by chance मालो, यहां पे यह समांतर वर्ड नहीं आता, सिरफ यह आता कि एक वृत की अधिक से परश्रेखाई हम कीच सकते हैं, ठीक है, डिसकोस करते हैं, कोश्चन नमबर फिफटीन को, फिफटीन देखे बिटा, इवदा पैरिमिटर एन एरिया फे circle और नियुमेरिकल एक्वल, किसी वृत का परिमाप, परिमाप मतलब परिदी, परिदी का फोर्मूला क्या होता है two pi r, और शेतरफल, शेतरफल का area क्या होता पैर पैर square, अगर यह दोनों बराबर हैं, तो हमें क्या निकालना है, बिट की तृज्जा, हमें रेडियस निकालना है, πैसे बिटा, पैस कड़ गया, ar two बार था, एक बार गड़ गया, तू बराबर है, और, ar की value क्या आ गई है, दो इकाई आगी है बिटा और अब डिसकस करते हैं आज के लेक्चर का लास्ट सम व्यास दो आर है तो त्रिज्जा कितनी हो जाएगी इसकी आधी उचाई कितनी है हमें निकालना है आयतन, आयतन का फोर्मूला बिटा पाई आर स्केर आर की जगए आर है ह की जगए एच है ओप्शन ए बिटा आपका करेक्ट ओप्शन आएगा ठीके बिटा, इसी के साथ हमारा सेक्षन ए एक एक नमबर वाले कोश्चन कम्पलीट होते हैं, नेक्स लेक्चर में हम करेंगे जो बोर्ड ने सेंपल पेपर अवेलेबल कराए हैं, उनके भी इस 16 कोश्चन को डिसकस्ट, तिल दन टेक केर, थांक्यो आरिवान फॉर वचिंग माई वीडियो